नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities और आपके साथ मैं हूं वसीम। बिहार विधानसभा का सत्र जहां सदन के अंदर गर्माहट देखी जा रही है, वहीं कैबिनेट की बैठक खत्म हुई और 21 एजेंडे पर मोहर भी लगाया गया। मेयर-डिप्टी मेयर के चुनाव जनता वोट करेगी, जिसको लेकर भी हरी झंडी मिल चुकी है। देखिए, 21 एजेंडों पर आज मोहर लगाया गया है। कैबिनेट की बैठक खत्म हो चुकी है और वो मुख्य जो एजेंडे हैं जिसे हरी झंडी दी गई है वो मुख्य एजेंडे हैं। चौदह न्यायिक पदाधिकारियों के जबरन रिटायरमेंट पर मोहर लगाई गई है। दूसरा सबसे बड़ा और अहम, क्योंकि बिहार की राजनीति लगातार गर्माती जा रही है, जिसको लेकर मेयर उप मेयर का चुनाव सीधे जनता करेगी। नियमावली संशोधन को कैबिनेट की मंजूरी मिल गई है। 2017 तक के वित्त रहित कर्मियों के लिए भुगतान की मंजूरी दे दी गई है। देखिए, मुख्यतः अगर हम कैबिनेट की अगर हम बात करें तो 21 एजेंडों पर मोहर लगी, जिसमें से आ, मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव सीधे जनता वोट करेगी और आ, मेयर और डिप्टी मेयर को चुनेगी, जिसको लेकर लगातार जो सवाल खड़े हो रहे थे और लगातार बिहार की सियासत भी गर्म चल रही थी। अब कैबिनेट से हरी झंडी मिल चुकी है और दूसरी सबसे अहम, अगर हम आपको इस पूरे कैबिनेट की बैठक में जो निर्णय लिए गए हैं वो है कि चौदह न्यायिक पदाधिकारियों के जबरन रिटायरमेंट को लेकर भी मंजूरी जो है वो मिल चुकी है। तो ये तमाम बातें जो हैं वो कैबिनेट के बैठक खत्म होने के बाद निकलकर सामने आई है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम देखें तो बिहार की सियासत तो गर्म चल ही रही है, क्योंकि बिहार विधान परिषद का जहां एक तरफ चुनाव होना है चौबीस सीटों पर, वहीं दूसरी तरफ अगर हम देखें सदन के अंदर भी गर्माहट चल रही है। लगातार एनडीए खेमे में ही जो सवाल और का बौछार हो रहा है। बीजेपी के तमाम नेता मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से माफ़ी मांगने की बात कह रहे हैं, तो वहीं जेडीयू जो है वो बीजेपी के नेताओं को इसको लेकर खरी खोटी सुना रही है। बिहार की सियासत इन तमाम मुद्दों पर गर्म है और वहीं 21 एजेंडों पर आज कैबिनेट में मंजूरी और मोहर लगाई गई। कैबिनेट की बैठक खत्म हो चुकी है, मगर मुख्यतः जो निर्णय लिए गए हैं हमने आपको बताए हैं कि इक्कीस न्यायिक पदाधिकारियों की जबरन रिटायरमेंट की मंजूरी जो है वो मिली है। दूसरे तरफ अगर हम बात करें मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव सीधे जनता के वोट करेगी, इसको लेकर मंजूरी दी गई है। ये तमाम बातें जो हैं वो कैबिनेट की बैठक में इन तमाम बातों पर फैसला लिया गया है। तो देखने वाली बात ये होगी कि मेयर और डिप्टी मेयर का जो चुनाव होगा वो किस तरीके से जनता किसे अपना मेयर और डिप्टी मेयर चुनती है, क्योंकि अब जनता के ही हवाले वोटिंग राइट जो है मेयर और डिप्टी मेयर का दिया गया है। अब जनता किसे अपना मत देती है वो देखने वाली बात होगी। जहां दूसरे तरफ 21 एजेंडों पर कैबिनेट ने मुहर लगाई है, वहीं दूसरे तरफ बिहार की सियासत लगातार गर्माती भी जा रही है। हम पल पल की तस्वीर लगातार अपडेट भी कर रहे हैं। तो अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब कर लें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।